नमस्कार, मैं हूं अंशिता। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी और मीनाक्षी लेखी को पंकजा मुंडे से कुछ सीखना चाहिए कि कैसे वो सिर्फ आलाकमान की जी हुजूरी में नहीं लगी रहती, कैसे वो लोकतंत्र की बात करती हैं, उसको बचाने की बात करती हैं, सिर्फ अपने आका को खुश करने के लिए उनकी बोली नहीं बोलती। ये बातें इसलिए हो रही हैं क्योंकि एक बार फिर पंकजा मुंडे ने ऐसा बयान दे दिया है जिससे बीजेपी के एजेंडे को चोट पहुंच सकती है। इससे भी बड़ी बात यह है कि ये बयान उन्होंने चुनावी राज्य में दिया है। चलिए पहले ये जानिए कि उन्होंने ऐसा क्या कह दिया। तो पंकजा मुंडे ने कह दिया है कि प्यार प्यार है, उसमें दीवार नहीं होनी चाहिए। अब उनके इस बयान से बीजेपी वाले बौखला गए हैं। क्यों? अरे भाई, पंकजा के इस बयान ने बीजेपी के लव जिहाद के एजेंडे पर चोट जो कर दी है। आप समझे नहीं? चलिए और विस्तार से समझाते हैं। बीजेपी लव जिहाद के नाम पर हिंदू मुस्लिम करती घूम रही है, न जाने कितने पैंतरे अपना रही है। इसके नाम पर मुस्लिम युवकों को टारगेट किया जा रहा है। द केरल स्टोरी को भी खूब प्रमोट किया गया। यही नहीं, अभी एक खबर भी आई थी कि भोपाल की सांसद प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने एक युवती को उसके प्रेमी यूसुफ से दूर करने की सलाह दी थी और अपने साथ ले जाकर द केरल स्टोरी फिल्म भी दिखाई थी। ये बात और है कि युवती ने अपना मन नहीं बदला और युवक से शादी कर ली। यानी बीजेपी तो पूरी कोशिश में लग गई है कि हिंदू मुस्लिम लड़के लड़कियां शादी ना करें। लड़कियों के दिमाग में डर बैठाया जा रहा है। लव जिहाद के खिलाफ कानून लाने की तैयारी चल रही है। लेकिन इसी बीच पंकजा मुंडे का कहना है कि प्यार में कोई दीवार नहीं होती, ना होनी चाहिए। प्यार धर्म, जाति, अमीरी, गरीबी देखकर नहीं होता। अब आप खुद सोचिए, अपनी ही नेता के ऐसे बयान पर बीजेपी फंसेगी या नहीं? खैर, बयान दिया सो दिया, ये तो मुद्दा है ही, लेकिन कहां दिया ये इससे भी ज्यादा बड़ा मुद्दा है, क्योंकि मुंडे ने ये बयान मध्य प्रदेश में दिया है, जहां इस साल के आखिर में चुनाव है। बीजेपी और कांग्रेस में आमने सामने की टक्कर है। कर्नाटक में कांग्रेस की जीत से बीजेपी पहले ही घबरा गई है। अब ऐसे में बीजेपी के नेता का पार्टी के एजेंडे से हटकर ऐसा बयान आना दिक्कतें तो बढ़ाएगा। ये दिक्कतें तब और ज्यादा बढ़ गई हैं जब शिवराज सिंह लव जिहाद के खिलाफ सख्ती बरतने की बात करते हैं। दरअसल पंकजा मुंडे जबलपुर पहुंची थी। पार्टी के राष्ट्रीय सचिव से जब पत्रकारों ने लव जिहाद को लेकर सवाल किया तो उन्होंने कहा कि मेरा मानना है कि प्यार तो प्यार होता है, प्यार कोई दीवार नहीं देखता, प्यार किसी पाबंदी को नहीं मानता है। अगर दो लोग केवल प्यार के कारण साथ रहते हैं तो उसका पूरा सम्मान किया जाना चाहिए। हालांकि अगर किसी महिला को अंतरजातीय विवाह में फंसाया जाता है तो इस मुद्दे को अलग तरीके से देखा जाना चाहिए।
अब एक तरफ तो बीजेपी हिंदू मुस्लिम लड़के लड़कियों की शादी को लव जिहाद बता रही है, इसे रोकने के लिए पैंतरे अपना रही है। वहीं दूसरी तरफ बीजेपी के नेता का कहना है कि प्यार को धर्म के चश्मे से नहीं देखना चाहिए। मध्य प्रदेश में ही नहीं, गुजरात में भी 2022 चुनाव के दौरान इस मुद्दे को खूब भुनाया गया था। विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी ने लव जिहाद के खिलाफ कानून लाने का वादा भी किया था और अब मध्य प्रदेश में भी बीजेपी यही राग अलाप रही है। हाल ही में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह ने कहा था कि हम उन तथ्यों की गहराई में जा रहे हैं जो एचयूटी सदस्यों के संबंध में सामने आए हैं। जो स्पष्ट हैं वो ये हैं कि हमने लव जिहाद, धर्म परिवर्तन और आतंकवादी गतिविधियों को बढ़ावा देने के मुद्दे को बहुत गंभीरता से लिया है। मैं चाहता हूं और स्पष्ट करता हूं कि प्रदेश में ना तो लव जिहाद और ना ही धर्मांतरण का कुचक्र बर्दाश्त किया जाएगा। लेकिन मुंडे ने तो इसके बिल्कुल विपरीत जाकर कह दिया कि प्यार में कोई दीवार नहीं होनी चाहिए। यानी कहा जा सकता है कि उन्होंने बीजेपी के एजेंडे के खिलाफ जाकर बयान दिया है। इस वजह से ही लोग स्मृति ईरानी और मीनाक्षी लेखी को पंकजा मुंडे से सीखने को कह रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ ये कोई पहला मौका तो नहीं है जब मुंडे के किसी बयान से बीजेपी परेशान हो उठी हो। इससे पहले तो मुंडे ने अपने बयान से यहां तक संकेत दे दिए थे कि वो पार्टी का साथ भी छोड़ सकती हैं। आपको याद भी होगा, मई में उन्होंने ये कहकर बवाल मचा दिया था कि मैं बीजेपी में हूं लेकिन बीजेपी मेरी नहीं हो सकती है। पंकजा यहीं पर नहीं रुकी थी और उन्होंने ये भी कहा था कि अगर पिता से झगड़ा हो जाए तो भाई के पास जा सकते हैं। राष्ट्रीय समाज पार्टी मेरा मायका है। पंकजा यही नहीं रुकी, उन्होंने कहा कि मैं किसी चीज से नहीं डरती, डरना हमारे खून में नहीं है। अगर कुछ नहीं मिला तो मैं खेत में गन्ना काटने जाऊंगी, मुझे किसी चीज का स्वार्थ, आशा और इच्छा नहीं है। उनके बयान से जब कयासों का बाजार गरमाने लगा तो महाराष्ट्र बीजेपी अध्यक्ष को आगे आना पड़ा। चंद्रशेखर बावनकुले ने कहा कि बीजेपी नेता पंकजा मुंडे पार्टी से नाराज नहीं है। उनका पूरा भाषण मैंने देखा और सुना है। उनके बयान को गलत तरीके से पेश किया गया है। अभी वो विवाद थमा ही नहीं था कि बीजेपी उस पर मिट्टी डालने की कोशिशों में लगी थी कि अब पंकजा मुंडे ने ताजा बयान देकर बीजेपी को नई टेंशन दे दी है, वो भी चुनावी राज्य में। अब लगातार पार्टी के खिलाफ बयान देना पंकजा का नाराजगी जाहिर करने का तरीका है या कुछ और, इस पर कुछ कह पाना मुश्किल है, लेकिन उनके बयान से चर्चाओं का बाजार जरूर गर्मा गया है। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।